हेलो जैन दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। फ्रेंड्स, आज 2 जनवरी 2022 है, यानी प्रथम वर्ष का दूसरा दिन है आज। और आज के संबंध में क्या कुछ महत्वपूर्ण खबरें हैं वो लेकर के मैं आपके समक्ष आ चुका हूँ। बात करूँगा UPPSC, UP triple S C और उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती प्रोन्नति बोर्ड के साथ साथ उत्तर प्रदेश में आईटीआई अनुदेशक के 8000 पद रिक्त के संबंध में। जी हाँ, इन सब मुद्दों पर, इन सब भर्तियों पर चर्चा की जाएगी। प्रदेश में लगातार अभ्यर्थियों का धरना प्रदर्शन जारी है। लगातार आप सभी लोगों ने देखा होगा विधान भवन पर, लखनऊ में और बीजेपी कार्यालय पर लगातार शिक्षक भर्ती को लेकर के, सहायक कोषागार लेखाकार यानी UP ट्रिपल एस सी की भर्तियों को लेकर के धरना प्रदर्शन जारी है। जिस प्रकार से चुनाव नज़दीक आ रहे हैं, निश्चित तौर पर युवाओं पर भी कहीं ना कहीं ये डर सता रहा है कि आखिरकार चुनाव आचार संहिता जब लग जाएगी तो भर्तियों को लेकर के जो तैयारियां हैं वो पीछे छूट जाएंगी, है ना। लेकिन इसी साथ से जुड़ी हुई और कुछ महत्वपूर्ण खबरें बात की जाएगी। चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन की घंटी प्रेस कर लें ताकि ऐसे तमाम महत्वपूर्ण खबरें आप तक Rahul WiFi Study के माध्यम से पहुंचाई जा सके। तो चलिए बात करते हैं पहले हम लोग लेखपाल भर्ती को लेकर के। जी हाँ, बहुप्रतीक्षित बहुप्रतीक्षित लेखपाल भर्ती विज्ञापन में अभी भी देरी लग रहा है। जी हाँ, संभावनाओं पर जो संभावनाएं थी वो अभ्यर्थियों के चकनाचूर हो रहे हैं। किसी भी संभावनाओं पर खड़ा नहीं उतर पा रहा है आयोग। और जिस प्रकार से खबरें थी कि नए वर्ष पर शासन की मंजूरी मिल जाएगी और आपका भर्ती विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा भी कुछ नहीं हुआ। अब बिल्कुल अनिश्चितता का माहौल है लेखपाल भर्ती को लेकर के, यानी लाखों युवाओं के जो सपने थे उस पर जो है विराम सा लग चुका है और ये भी चिंता सभी अभ्यर्थियों को सताने लगी है कि प्रदेश में अगर आचार संहिता लग जाती है तो लेखपाल भर्ती भी अटक सकती है। जी हाँ, कुछ ऐसे ही संभावनाएं बन रही हैं, लाखों युवाओं के मन में ऐसी संभावनाएं चल रही हैं। अब देखना यही होगा कि ये हफ्ता भी क्या UP ट्रिपल एस सी लेखपाल भर्ती विज्ञापन जारी कर पाएगा। बहुत बड़ा प्रश्न है लाखों युवाओं के मन में, उनके मन में यही एक विचार चल रहा है। लगातार भर्ती परीक्षाओं की उन्होंने तैयारियां की कि लेखपाल भर्ती के लेकर के जो आयोग ने पेट परीक्षा होने के बाद कही थी कि हम लोग लेखपाल भर्ती नवंबर माह में जारी कर देंगे विज्ञापन, तो उनकी नियमावली में त्रुटि थी, उससे पहले त्रुटि नहीं थी। तो तमाम तरीके से हर तरफ से जो है कहीं ना कोई कोई ना कोई आश्वासन, कोई बहाना UP ट्रिपल एस सी खोजता है। ये किसकी कमी है? सरकार की कमी है, UP ट्रिपल एस सी के कर्मचारियों अधिकारियों की कमी है। निश्चित तौर पर यह कहीं ना कहीं लाखों युवाओं के मन को व्यथित कर देता है, काफ़ी ज़्यादा उन्हें परेशान कर देता है। लाखों युवा बाहर आकर के अपने घरों से बाहर जाकर के पढ़ाई लिखाई तैयारी कर रहे हैं और निश्चित तौर पर इस प्रकार से अगर चीज़ें होती हैं तो कहीं ना कहीं मन तो व्यथित होता ही है और जो तैयारियां होती हैं, जो प्रिपरेशन होते हैं भर्तियों को, उस पर भी कहीं ना कहीं विराम सा लग जाता है, उस पर भी कहीं ना कहीं थोड़ी जंग लगनी शुरू हो जाती हैं, क्योंकि लगातार आ, एक जैसी पढ़ाई कर पाना भी, क्योंकि दो महीना चार महीना पढ़ाई लगातार कंटिन्यू बड़ी मेहनत से की जा सकती है, लेकिन उसी जोश के साथ उसी जुनून के साथ चीज़ें हो पानी थोड़ी मुश्किलात होती है। तो लगातार जिस प्रकार से नवंबर में बात कही जा रही थी, अब आज आपका नया साल जनवरी लग चुका है, लेकिन अभी तक रिजल्ट विज्ञापन को लेकर के, लेखपाल भर्ती को लेकर के कोई भी इंफॉर्मेशन UP triple S C जारी करने की स्थिति में नहीं दिख रहा है। हमने बताया बिल्कुल लेखपाल भर्ती विज्ञापन रेडी है आयोग में, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी जो कमी है वो सरकार की है, शासन की है। वहाँ से अनुमति अभी भी UP ट्रिपल एस सी को नहीं मिल पा रही है और UP ट्रिपल एस सी वही काम कर पा रहा है जो सरकार चाह रही है। तो कुछ बात हो गई है लेखपाल भर्ती को लेकर के। बात यहाँ ये भी की जाएगी नई जूनियर असिस्टेंट भर्ती को लेकर के। लेखपाल भर्ती के बाद नई जूनियर असिस्टेंट भर्ती को लेकर के भी प्रक्रियाएं अभी भी आयोग में विज्ञापन अधियाचन तो पहुंच चुका है, लेकिन विज्ञापन इसका कब जारी किया जाएगा ये भी एक संभावना है। तो संभावना ये भी बन रही है कि पी ट्रिपल एस सी लेखपाल भर्ती विज्ञापन के बाद तुरंत जूनियर असिस्टेंट भर्ती विज्ञापन जारी करने की स्थिति में तैयार है, लेकिन पहले लेखपाल भर्ती के लिए अनुमति मिल जाए उसके बाद UP ट्रिपल एस सी जो है जूनियर असिस्टेंट भर्ती के लेकर के तैयारी आगे बढ़ा देगा। आपको पता होगा अभी दो से तीन दिन पूर्व UP ट्रिपल एस सी ने एक हज़ार चार सौ तीन पदों दो हज़ार उन्नीस पदों के लिए दो हज़ार उन्नीस के भर्तियों को लेकर के रिजल्ट जारी किया, जिसमें डीबी टेस्ट के लगभग पैंसठ सौ अभ्यर्थियों को कॉल किया गया है एक सौ चार एक हज़ार चार सौ तीन पदों के सापेक्ष में। अब उनकी डीबी टेस्ट को लेकर के आगे बात की जाए तो उनकी डीबी टेस्ट जो है फ्राम फ्रेंड जो है वो फरवरी माह में उनका डीबी टेस्ट शुरू होने के चांसेस दिख रहे हैं। जी हाँ, जनवरी में मुश्किल है, जी जनवरी में नहीं हो पाएगी ये चीज़ें। फरवरी में आपकी डीबी टेस्ट जो है जूनियर असिस्टेंट भर्ती के जो छः हज़ार पाँच सौ भर्ती हैं उनका डीबी टेस्ट शुरू होने के पूरे पूरे जो चांसेस दिख रहे हैं कि फरवरी में आपका ये डीबी टेस्ट शुरू कर दिया जाएगा। आगे बात करेंगे, जैसा कि आप लोग जानते हैं कल जो है तीन जनवरी है और तीन जनवरी से UP ट्रिपल एस सी कार्यालय पर जो है जो जूनियर असिस्टेंट भर्ती से जुड़े हुए अन्य भर्ती परीक्षाओं से जुड़े हुए भर्तियों का लगातार महासंग्राम शुरू कर दिया जाएगा। जी हाँ, रिजल्ट 536 पदों के लिए जो अभ्यर्थी जूनियर असिस्टेंट 2016 यानी पिछले पाँच सालों से अपनी जो है लगातार जो है आयोग पर परीक्षाएं दी, इंटरव्यू दिया, लेकिन रिजल्ट अभी तक जारी नहीं हुआ। रिजल्ट की प्रक्रिया आपको पता होगा जो छः सात नवंबर तक पूरी हो चुकी है और लगभग दो महीने होने वाले हैं, लेकिन अब इसका अंतिम परिणाम अभी तक UP ट्रिपल एस सी जारी नहीं कर पाया है। और अन्य भर्तियों को लेकर के UP ट्रिपल एस सी कार्यालय पर एल्डिको गार्डन लखनऊ में जो है लगातार धरना प्रदर्शन, लगातार जो है आयोग के खिलाफ नारेबाजी की जाएगी अभ्यर्थियों की तरफ से कल से, है ना, कल से तीन जनवरी से यानी। तो लगातार UP ट्रिपल एस सी की भर्तियों को लेकर के, अन्य भर्तियों को लेकर के जो है दबाव बनाया जा रहा है लखनऊ में अभ्यर्थियों की तरफ से, और निश्चित तौर पर ये होना भी चाहिए क्योंकि अब सब कुछ नज़दीक है, चुनाव भी नज़दीक है। अगर इस वक्त सरकारी काम, सरकार अगर भर्तियों को लेकर के आगे से नहीं बढ़ी, तेज़ी से नहीं बढ़े भर्ती बोर्ड, भर्ती आयोग, तो निश्चित तौर पर चुनाव होने के बाद आपको पता होगा साल छः महीना वैसे के वैसे ही बीत जाते हैं।
और एज निकल रहा है जिन अभ्यर्थियों का, वो तो काफ़ी ज़्यादा उनके लिए चिंता की बात है। प्रदेश में बेरोजगारी के जो हालात है, निश्चित तौर पर युवा इससे काफ़ी ज़्यादा हलकान है। आगे बात करेंगे हम सभी लोग UPPSC को लेकर के। जी हाँ, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के बारे में क्या कुछ खबरें हैं, चलिए देखते हैं, रीड करते हैं यहाँ से थोड़ा न्यूज़पेपर के जरिए हम और आप मिल करके। खबरें यहाँ से फ्रेंड्स आप सभी लोग देख सकते हैं। चुनाव तिथि घोषित होते ही जारी होगा भर्ती परीक्षाओं का कैलेंडर। 10 से 15 जनवरी के आसपास निश्चित तौर पर चुनाव आयोग जो है प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तारीखों को लेकर के ऐलान कर देगा। आपको इस चीज़ की पूरी पूरी संभावनाएं भी दिख रही है क्योंकि जिस प्रकार से प्रदेश में राजनीतिक उठापटक की कहानी शुरू हो चुकी है, लगातार जो है तरह तरह की पार्टियों की तरफ से रैलियां की जा रही हैं, इससे पता चल रहा है कि बहुत जल्द ही चुनाव आयोग इसकी तारीखों का ऐलान कर देगा और ये फरवरी मार्च में ही आपकी चुनाव विधानसभा के करा लिए जाएंगे प्रदेश के। आप देख सकते हैं अभ्यर्थियों को वर्ष दो हज़ार दो की भर्ती परीक्षाओं का नया कैलेंडर जारी होने का भी है इंतजार। अब ये थोड़ा गलत लिख दिया गया है, यहाँ पर 2002 नहीं 2022 है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की हर साल के अंत में अगले वर्ष का भर्ती परीक्षा कैलेंडर जारी कर देता है, लेकिन इस वर्ष इस बार वर्ष 2022 का कैलेंडर अभी जारी नहीं किया गया है। इसके लिए अभ्यर्थियों को थोड़ा इंतजार करना पड़ सकता है। आयोग उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव का कार्यक्रम जारी होने का इंतजार कर रहा है ताकि चुनाव और भर्ती परीक्षाओं की तिथियां आपस में न टकराएं। आयोग ने भर्ती परीक्षा का पिछला कैलेंडर 10 जून 2021 को जारी किया था। कोविड के कारण कई परीक्षाएं अभी पोस्टपोन होने पर आयोग को यह संशोधित कैलेंडर जारी करना पड़ा था, आपको पता होगा। इसमें 25 जुलाई 2021 से 10 अप्रैल 2022 तक 14 भर्ती परीक्षाएं शामिल की गई थी। 14 में से 5 भर्ती परीक्षाएं वर्ष 2022 में होनी है और प्रधानाचार्य श्रेणी टू दो यानी आप देख सकते हैं उप प्रधानाचार्य सहायक निरीक्षक स्क्रीनिंग परीक्षा भी आपकी 9 जनवरी को, पीसीएस दो हज़ार इक्कीस की मुख्य परीक्षा 28 जनवरी से और सहायक वन संरक्षक एसीएफ क्षेत्रीय वन अधिकारी परीक्षा आरएफओ दो हज़ार इक्कीस की मुख्य परीक्षा 7 मार्च से, प्रवक्ता राजकीय डिग्री कॉलेज स्क्रीनिंग परीक्षा 3 अप्रैल को और आरओ और एआरओ मुख्य परीक्षा जो आपकी हो वो 10 अप्रैल से प्रस्तावित है। इसके अलावा 23 जनवरी को सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा परीक्षा दो हज़ार इक्कीस भी प्रस्तावित है, जो पूर्व में जारी आयोग के संशोधित कैलेंडर में शामिल नहीं थी, आपको पता होगा। आगे बात करने देख सकते हैं यूपी विधानसभा चुनाव का कार्यक्रम इस माह घोषित होने की पूरी उम्मीद जताई जा रही है। अगर चुनाव की तिथियां और 10 जून 2021 को जारी आयोग के संशोधित कैलेंडर में शामिल भर्ती परीक्षाओं की तिथियां आपस में टकराती हैं तो आयोग ने संशोधित कैलेंडर में भी बदलाव करना पड़ेगा। तो इस नाते आयोग अभी भी जो है चुनाव की तारीखों का ऐलान का इंतजार कर रहा है। संशोधित कैलेंडर उसके बाद जारी की जाएगी। तो आयोग ने संशोधित कैलेंडर में बदलाव करना पड़ेगा। इसी वजह से वर्ष 2022 की भर्ती परीक्षाओं का नया कैलेंडर अभी अटका पड़ा हुआ है और सूत्रों का माने तो आयोग को कई नई भर्तियों के लिए अधियाचन भी प्राप्त हो चुका है, लेकिन आयोग चुनाव कार्यक्रम जारी होने के इंतजार कर रहा है। चुनाव के बाद तिथियां घोषित होने के बाद कैलेंडर जारी होगा तो भर्ती परीक्षाओं में आयोजन में कोई बाधा नहीं आएगी। इस बारे में आयोग के सचिव जगदीश का कहना है कि विधानसभा चुनाव की तिथियों का घोषित होते ही भर्ती परीक्षाओं का नया कैलेंडर जारी कर दिया जाएगा। तो ये तो बात हो गई है UPPSC यानी उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन के बारे में। आगे बात करेंगे हम सभी लोग यहाँ से देखते हैं। प्रदेश में आईटीआई के जो अभ्यर्थी हैं वो खोजे नहीं मिल रहे हैं। जी हाँ, पंद्रह जनवरी तक लास्ट तिथि कर दी गई है, लेकिन अभ्यर्थी नहीं मिल रहे। इसका सबसे प्रमुख कारण ये है देते हैं, आधे से अधिक प्रशिक्षकों के पद खाली, कैसे चले आईटीआई कोर्स। जब शिक्षक ही नहीं है तो अभ्यर्थी एडमिशन लेकर के क्या करेगा, आप देख सकते हैं। अधूरे संसाधनों के बीच अनुपयोगी कोर्स तय करके वह हटाने की कवायद पर उठ रहे हैं सवाल। एक एक प्रशिक्षक पर तीन से चार पाठ्यक्रमों को पढ़ाने की जिम्मेदारी आखिरकार कितनी भर पढ़ाई पढ़ाई को लेकर के आप देखते हैं। प्रदेश के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों यानी आईटीआई जहां अनुपयोगी कोर्स बंद करने की कवायद हो रही है, वहीं नए प्रशिक्षण कोर्स शुरू करने के लिए टास्क फोर्स बनाई गई है। यह टास्क फोर्स संभावनाओं पर विचार करते हुए नए कोर्सों का चयन करेगी, लेकिन प्रशिक्षण व पढ़ाई में बाधक संसाधनों को पूरा करने की प्राथमिकता पर कोई बात नहीं हो रही है। स्थिति यह है कि प्रदेश के सरकारी आईटीआई संस्थानों में आधे से अधिक प्रशिक्षकों के पद खाली हैं, कई कोर्स बंद की कगार पर हैं। औद्योगिक संस्थानों में एक एक प्रशिक्षक तीन से चार पाठ्यक्रम पढ़ा रहा है और जानकारों का कहना है कि ऐसे में बिना प्रशिक्षक वाले कोर्सों को अनुपयोगी बताना न्यायसंगत है, न्यायसंगत नहीं होगा। प्रदेश में इस समय कुल दो हज़ार नौ सौ पंचानवे सरकारी व गैर सरकारी आईटीआई संचालित हैं। इनमें से दो हज़ार छः सौ इक्यानवे निजी संस्थाओं के करीब अलावा तीन सौ चार सरकारी आईटीआई हैं और विभिन्न विधाओं के बहत्तर कोर्स इन संस्थाओं में संचालित हैं। अभी सरकारी संस्थानों में लगभग आठ हज़ार पाँच सौ यानी पचासी सौ प्रशिक्षकों यानी इंस्ट्रक्टर के पद हैं, लेकिन इनमें करीब ढाई हज़ार पद ही भरे हैं, बाकी लगभग छः हज़ार पद खाली हैं। कुछ आईटीआई में तो किसी भी ट्रेड में कोई प्रशिक्षक ही नहीं है, ऐसे में वहाँ पढ़ाई राम भरोसे चल रही है। ये बात कही गई थी कि जो है आप देख भी सकते हैं क्या करना है जो डायरेक्टर का, आईटीआई में खाली प्रशिक्षक पदों पर ट्रिपल एस सी यानी यूपी ट्रिपल एस सी के जरिए नियुक्ति प्रक्रिया होती है, यूपी ट्रिपल एस सी के जरिए जो कि चल रही है। वर्तमान में 880 पदों पर भर्ती की प्रक्रिया फाइनल स्टेज पर है। वहीं लगभग ढाई हज़ार पदों के लिए अधियाचन भेजा गया है, यानी यूपी ट्रिपल एस सी को ढाई हज़ार पदों के लिए अधियाचन भेजा गया है और जल्द ही भर्ती की उम्मीद है। हरिकेश चौरसिया, निदेशक व्यावसायिक और तकनीकी शिक्षा। अब देखते हैं ये भी एक खबर है कि यूपी ट्रिपल एस सी ढाई हज़ार पदों की भर्ती के लिए अधियाचन भेजा गया है आईटीआई अनुदेशक के लिए। अब ये भर्ती विज्ञापन कब जारी होगा इसको लेकर के तो जो आईटीआई निदेशक थे उन्होंने कहा था कि यूपी ट्रिपल एस सी को हम बड़ी प्राथमिकता के साथ इस भर्ती को लेकर के जल्द से जल्द पूरा करने के जो है निर्देश देंगे उनको जल्द से जल्द प्रक्रिया शुरू करने के, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हो पाया है। अभी केवल और केवल 9212 पदों के लिए आपकी भर्ती प्रक्रिया चल रही है। पाँच तारीख को ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि है स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला पदों के लिए। और आपको पता होगा इसके बाद लेखपाल भर्ती का विज्ञापन आएगा, तो अभी चीज़ें लेट लतीफ़ है और UPPSSC बिल्कुल आराम से काम कर रहा है, किसी प्रकार की कोई भी तेजी UPPSSC नहीं दिखा रहा है जिस प्रकार से चुनावी माहौल प्रदेश में चल रहे हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण खबरें थी जो आज आप तक पहुंचाई गई हैं Rahul WiFi Study के माध्यम से। फ्रेंड्स, खबरें अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके इस वीडियो को शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।